Hello guys, welcome to my YouTube channel. हम लोग Random Forest पढ़ रहे हैं और हम लोग इस वीडियो में Random Forest क्लासिफायर जो एल्गोरिदम है उसके सारे hyperparameters के बारे में पढ़ाई करेंगे, ठीक है। सो, uh, बहुत सारे hyperparameters हैं। It is a very very flexible algorithm. So हम लोग सारे के सारे hyperparameters एक एक करके देखते हैं। द गुड पार्ट इज कि Random Forest क्लासिफायर में जो hyperparameters हैं और Random Forest रिग्रेसर में जो hyperparameters हैं उन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। सो, अगर आपको क्लासिफायर समझ में आ गया तो आपको रिग्रेसर भी समझ में आ जाएगा। सो, मैंने क्या किया है, मैंने इस पूरे के पूरे सेट ऑफ hyperparameters को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। सो, पहला पार्ट है वो hyperparameters जो Random Forest के ऊपर एप्लीकेबल है। सेकेंड पार्ट है वो hyperparameters जो डिसीजन ट्रीज को ट्रेन करने के लिए यूज होते हैं, ठीक है। As you already know Random Forest is built using decision trees, तो वो अंदर वाले डिसीजन ट्रीज को ट्रेन करने के लिए भी कुछ hyperparameters यहाँ पर हैं, ठीक है। And the third set of hyperparameters is जो कॉमन होते हैं सभी Machine Learning एल्गोरिदम्स में, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूँ, अ, Random Forest को ट्यून करने के कौन से hyperparameters हैं, ठीक है। तो सबसे पहले, अ, मैंने ये एक, अ, काइंड ऑफ विजुअलाइजेशन टूल बनाया है और इसमें मैंने यहाँ पे, अ, इन टोटल चार hyperparameters रखे हैं, N estimators, max features, bootstrap, max samples, ठीक है। सो ये वो hyperparameters हैं जिनको यूज करके आप डायरेक्टली Random Forest को ट्यून कर सकते हो, ठीक है। तो जल्दी जल्दी हम लोग ये सारा देख लेते हैं। सबसे पहला वाला जो है नम एस्टिमेटर्स, ये, ये डिसाइड करवाता है कि आपका जो Random Forest है वो कितने डिसीजन ट्रीज से मिलकर बनेगा, ठीक है। मैक्स फीचर्स क्या बताता है कि अगर आपके डेटा सेट में मान लो पाँच कॉलम्स हैं इनपुट में, ठीक है, तो आप उनमें से कितने कॉलम्स को यूज करना चाहते हो, मैक्स फीचर्स ये बताता है, ठीक है। बूटस्ट्रैप क्या बताता है कि आप, अ, रैंडमली सेलेक्ट करोगे या नहीं करोगे, ठीक है। जब आप रोज और कॉलम्स को सेलेक्ट कर रहे हो, रैंडमली सेलेक्ट करोगे या नहीं। And the last one is max samples, आप कितने रोज देना चाहते हो हर डिसीजन ट्री को, ठीक है, क्योंकि आप सबसेट देते हो तो max samples decide number of rows, max features decide number of columns, ठीक है। इन चारों का आप एक बार यहाँ पे पढ़ सकते हो। एन एस्टिमेटर्स डिफॉल्ट वैल्यू हंड्रेड है और इसका description is the number of trees in the forest, कितने डिसीजन ट्रीज आप यूज कर रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट इज, uh, मैक्स फीचर्स, यहाँ पे थोड़ा सा टेक्निकल है, यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शंस होते हैं। पहला होता है ऑटो, दूसरा होता है स्क्वायर रूट, तीसरा होता है लॉग, ठीक है, और फिर आप कोई नंबर भी दे सकते हो इफ यू वांट, ठीक है। तो एक एक करके पढ़ते हैं। The number of features to consider when looking for the best split. So जब आप का जो डिसीजन ट्री है वो जब स्प्लिटिंग कर रहा होगा तो वो कितने कॉलम्स को कंसिडर करेगा, ये इस फीचर से डिसाइड, ये इस हाइपर पैरामीटर से डिसाइड होता है, ठीक है। सो यहाँ पे पहले लिखा हुआ है कि अगर आपने इंटीजर वैल्यू दिया तो जो आपने वैल्यू दिया उतने ही मैक्स फीचर्स हो जाएंगे। मान लो आपने मैक्स फीचर का वैल्यू रखा टू और आपके डेटा सेट में टोटल कॉलम्स थे टेन, तो कभी भी स्प्लिटिंग करते टाइम आप दो ही कॉलम्स को कंसिडर करोगे, कोई भी दो को, ठीक है, रैंडमली। अगर आप फ्लोट लेके चल रहे हो तो परसेंटेज बन जाएगा। ये वैल्यू हमेशा जीरो से वन के बीच रहना चाहिए, तो पॉइंट वन का मतलब ten percent of the columns, point two का मतलब twenty percent of the column, point five का मतलब fifty percent of the column, ठीक है। ऑटो का मतलब होता है square root of features. So अगर आपके पास हंड्रेड फीचर्स हैं तो आप रैंडमली टेन फीचर्स को कंसिडर करोगे। स्क्वायर रूट और ऑटो सेम होता है, ये थोड़ा वियर्ड है कि दोनों क्यों एग्जिस्ट करता है, बट क्या दोनों का मतलब सेम है, यहाँ पे लिखा हुआ है सेम एज ऑटो। लॉग होता है log of number of features, ठीक है। सो अगर आपके पास हंड्रेड कॉलम्स हैं तो आप सिक्स एक्चुअली सेवन कॉलम्स को यूज करोगे, ठीक है। आ, और अगर आपने नन दे रखा है तो फिर जितने आपके टोटल कॉलम्स हैं उतने ही आपके कॉलम्स यूज होंगे वाइल स्प्लिटिंग द ट्री, ठीक है। I hope यहां तक आपको समझ में आ रहा है। नेक्स्ट is bootstrap. Bootstrap का डिफॉल्ट वैल्यू इज ट्रू और यहाँ पे लिखा हुआ है whether bootstrap samples are used when building trees. If false, the whole data set is used to build the tree. Bootstrap is basically bootstrapping with replacement, ठीक है। सो अगर ट्रू है तो रिप्लेसमेंट होगा, ट्रू नहीं है तो रिप्लेसमेंट नहीं होगा, ठीक है। And the last one is max samples, ठीक है। Uh, if bootstrap is true, the number of samples to draw from X to train each base estimator. Her decision tree को कितने रोज मिलेंगे वो मैक्स सैंपल से डिसाइड होता है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको रन करके दिखाता हूँ। जैसे कि मान लो ये मेरे पास डेटा सेट है, आ, इसमें दो इनपुट कॉलम्स हैं और एक आउटपुट कॉलम है। ये क्लासिफिकेशन डेटा सेट है, यहाँ पे दो क्लासेस हैं, रेड क्लास और पर्पल क्लास। मैं सबसे पहले पांच डिसीजन ट्रीज को ट्रेन करूंगा इन माई Random Forest. बाकी चीजों को मैं एज इट इज छोड़ रहा हूँ जो डिफॉल्ट वैल्यू है, और इसको मैं इनिशियली सारे के सारे रोज दे रहा हूँ, थ्री सेवेंटी फाइव का three seventy five. And you can see शुरू में एक्यूरेसी इज पॉइंट एट एट। अगर मैं नंबर ऑफ डिसीजन ट्रीज बढ़ाता हूँ, मान लो मैंने टेन किया, तो थोड़ा सा एक्यूरेसी भी बढ़ रहा है। थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, लेट्स से फिफ्टी, तो टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा क्योंकि नंबर ऑफ डिसीजन ट्रीज बढ़ गए और आपका 90% के अराउंड एक्यूरेसी आ रहा है, ठीक है। आप एक चीज़ और नोटिस करोगे, जितने कम डिसीजन ट्रीज हैं उतना आपका डिसीजन बाउंड्री थोड़ा इराटिक आएगा। इराटिक इन द सेंस इस तरह के वियर्ड एरियाज आएंगे जो कि ओवरफिटिंग बताता है, ठीक है। जैसे जैसे आप नंबर ऑफ डिसीजन ट्रीज बढ़ाते जाओगे ओवरफिटिंग रिड्यूस होने लगता है और वो जो वियर्ड एरियाज हैं वो स्मूदन आउट होने लगते हैं, ठीक है, और ज़्यादा बढ़िया तरीके से क्लासिफिकेशन होता है। यू कैन सी स्मूथनिंग हो रहा है, ठीक है, वियर्ड एरियाज बहुत कम हो गए, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ मैक्स सैम्पल्स। सो मैं 50 को कांस्टेंट रखता हूँ और मैक्स सैम्पल को चेंज करता हूँ। सो मैक्स सैम्पल जितना आप घटाओगे उतना रैंडमनेस बढ़ता है आपके डेटा में। सो लेट्स से हमने 200 रोज भेजने का हमने डिसाइड किया, ठीक है। रन एल्गोरिदम, कुछ खास इंप्रूवमेंट नहीं है। अगर हम 100 कर दें तो थोड़ा सा घट चुका है, आ, क्योंकि नंबर ऑफ रोज सच में बहुत कम हो गए। अगर हम 50 कर दें तो भी ठीक ठाक है। अगर हम 10 कर दें अब आपका रिजल्ट बहुत ख़राब हो जाएगा। देखो काफ़ी ख़राब हो गया। अगर आप 5 कर दो तो काफ़ी ख़राब हो जाएगा, ये देखो। सो, मैं, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताता हूँ, मैक्स सैम्पल्स को अगर आप 50 टू 75% के रेंज में रखते हो तो आपको सबसे ऑप्टिमम रिजल्ट्स मिलते हैं। बहुत कम कर देना या बहुत ज़्यादा कर देना आपको सबसे अच्छे रिजल्ट्स नहीं देता, ठीक है। Next is max features. So max features में मैं मैनुअली क्या कर रहा हूँ, uh, सिर्फ एक फीचर लेकर के काम चला रहा हूँ और इसको मैं अभी 50% के अराउंड कर देता हूँ, 176 मान लो। मैं सिर्फ एक ही फीचर ले रहा हूँ, ठीक है। और अब रन किया एंड यू वुड सी कि ठीक ही आ रहा है एक्यूरेसी, क्योंकि आप रैंडमली सेलेक्ट कर रहे हो एक फीचर, तो कभी कॉलम 1 आ रहा है कभी कॉलम 2 आ रहा है, सो फिर भी ठीक ठाक ही रिजल्ट आ रहा है आपको, ठीक है। अ, अगर आप जीरो कर दो तो ऑब्वियसली जीरो करने से एरर आएगा, बिकॉज आपको मिनिमम एक कॉलम तो देना ही पड़ता है। सो यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो से लेके नंबर ऑफ फीचर्स तक होना चाहिए। अगर आप इसको 2 कर दो तो मोर और लेस वैसा ही रिजल्ट आता है, थोड़ा सा बढ़ गया इनफैक्ट दो करने से। जो बाय डिफॉल्ट जो था वो ऑटो था, एज इन स्क्वायर रूट था, तो टू का स्क्वायर रूट 1.41 होता है, तो बाय डिफॉल्ट एक ही कॉलम ले रहा था। अब ये दो कॉलम्स ले रहा है, इसलिए थोड़ा सा एक्यूरेसी बढ़ गया। अगर हम थोड़ा सा इसको और बढ़ा के 200 के आसपास लेके जाएं तो शायद हम और एक्यूरेसी बढ़ा पाएंगे। लेट्स सी, पॉइंट नाइन ही हो गया। सो इसका मतलब इसको हम लोग 170 के आसपास ही रखते हैं। मतलब मैं आपको बस दिखाना चाहता हूँ कि that is how you tune a decision random forest. See, अगर हम थोड़ा सा इसको और बढ़ा के 100 कर दें, टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा ऑब्वियसली बिकॉज आपने number of decision trees double कर दिए। अभी भी 91 ही आ रहा है। अगर हम बूटस्ट्रैप फॉल्स करें तो देखते हैं क्या होता है। बूटस्ट्रैप ट्रू और फॉल्स करने से बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता, जनरली लोग उसको ट्रू पे ही रखना प्रेफर करते हैं, ठीक है। लेट्स सी, सो या कुछ खास चेंजेस नहीं आ रहे। तो see that is how you can tune a random forest, ठीक है। सो, uh, ये हो गए अपने चार सबसे इंपॉर्टेंट वाले Random Forest के hyper पैरामीटर्स। अब इसके बाद कुछ और पैरामीटर्स हैं, जैसे कि ये सब पैरामीटर्स हैं। क्राइटेरिया क्या होगा, जिनी या एंट्रोपी, मैक्स डेप्थ कितना होगा हर डिसीजन ट्री का, मिनिमम सैंपल स्प्लिट कितना होगा, मतलब कभी भी कोई नोड जब क्रिएट होगा तो एक मिनिमम सैंपल स्प्लिट आप दे सकते हो कि इतने नंबर ऑफ रोज होंगे तभी आप स्प्लिट करोगे, वरना स्प्लिट नहीं करोगे। बेसिकली आप डिसीजन ट्री को प्रून कर रहे हो, ठीक है। सिमिलरली मिनिमम सैंपल लीव्स भी वही बात बताता है। Min weight fraction leaf fraction के टर्म्स में सेम बात बताता है। मैक्स लीफ नोड्स आपका बताता है कि कितने नोड्स हो सकते हैं मैक्सिमम। मिनिमम इम्प्योरिटी डिक्रीज आपको बताता है कि इम्प्योरिटी में कितना डिक्रीज मिनिमम मिलेगा तभी आप स्प्लिट मारोगे। और ये डेप्रिकेटेड है तो इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं, बूटस्ट्रैप हमने डिस्कस कर लिया। सो बेसिकली डिसीजन ट्रीज वाले अगर आपको देखने हो तो आप क्या कर सकते हो, आप यूट्यूब पे मेरे चैनल पे एक वीडियो है already, CampusX decision tree hyper parameters बोल के। ये वीडियो अगर आप देखोगे, आ, ये वीडियो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने बहुत डिटेल में आ, समझाया है सारे के सारे पैरामीटर्स ये सब जो यहाँ पे लिखे हुए हैं, ये सब जो है ना, min sample leaf, max depth, min sample split, criteria, ये सब मैंने बहुत डिटेल में यहाँ पे समझाया है, ठीक है। और यहाँ पर ये टूल ऑलरेडी अवेलेबल भी है, तो आप इस टूल को जाकर के यूज भी कर सकते हो। तो बेसिकली मैं रिपीट नहीं करना चाहता, फालतू में वीडियो लंबा हो जाएगा। तो डिसीजन ट्री वाले जितने भी hyper-parameters हैं वो आप ये वीडियो देख सकते हो, मैं इसका लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और ये टूल आप यूज कर सकते हो। और ये Random Forest के लिए हो गया, ठीक है। अब कुछ और hyper-parameters बच गए, वो जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं। ओ ओ बी स्कोर के ऊपर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, वहां पे आपको ये समझ में आ जाएगा। एन जॉब्स क्या करता है कि पैरेलली डिसीजन ट्रीज को ट्रेन करने में हेल्प करता है। सो अगर आपके प्रोसेसर में if there are multiple course, तो सारे कोर्स को एक साथ पैरेलली यूज कर सकते हो, तो बेसिकली थोड़ा फास्टर ट्रेनिंग होगा, ठीक है। रैंडम स्टेट आप यूज करते हो यूनिफॉर्मिटी के लिए। बार बार अगर आप सेम Random Forest को ट्रेन करो विथ सेम पैरामीटर वैल्यूज, तो भी रिजल्ट्स डिफरेंट आते हैं, क्योंकि जब कॉलम सिलेक्शन होता है या कॉलम सैम्पलिंग होता है, फीचर सैम्पलिंग होता है, उस टाइम रैंडमली फीचर सेलेक्ट होते हैं, तो आप उसको भी कांस्टेंट कर सकते हो by giving a random state value, ठीक है। वर्बोस से आपको सारा आउटपुट दिखाई देगा ड्यूरिंग ट्रेनिंग। वार्म स्टार्ट आप तब यूज करते हो जब आप स्टेजेस में अपने एल्गोरिदम को ट्रेन करना चाहते हो, ठीक है, कि थोड़ा डेटा अभी मिला, थोड़ा डेटा बाद में मिला, तो you can use warm start. Class weight आप तब यूज करते हो जब आपके पास इम्बैलेंस डेटा सेट है, आप यहाँ पे uh, पास कर सकते हो अपने हिसाब से क्लासेस का वेट, ठीक है, and that will help you, ठीक है। और ये क्या होता है सीसीपी अल्फा, ये मैंने कभी यूज नहीं किया है, although it says complexity parameter use for minimal cost complexity pruning. The subtree with largest cost complexity that is chosen by default, no pruning is performed. So uh, default value तो इसका जीरो ही है। अगेन uh, ये प्रूनिंग के लिए भी एक पैरामीटर है। uh, इसके बारे में मैं आपको एक फ्यूचर वीडियो में डिटेल में बता दूंगा। इस पॉइंट पे मैंने कभी इसको यूज किया नहीं है, तो I will have to use it. थोड़ा सा इसके बारे में मुझे एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, तभी मैं आपको इसके बारे में ठीक से बता पाऊंगा, ठीक है। So these are the hyperparameters that are present in Random Forest classifier. और अगर आप Random Forest regressor में जाओ तो वहां पे भी आपको मोर और लेस यही पैरामीटर्स मिलते हैं, बस कुछ चीजें डिफरेंट है। जैसे यहाँ पे क्राइटेरिया में एमएसई और एमएई होता है, जैसे यहाँ पर आपके पास जिनी और एंट्रोपी था, वैसे यहाँ पे एमएसई एमएई होता है। बाकी सब कुछ एकदम सेम है, सी कुछ भी डिफरेंट नहीं है, एकदम एज इट इज बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो आई वुड रिकमेंड कि आप जा करके पहले तो इसके साथ थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करो और ये डिसीजन ट्री वाले टूल के साथ भी आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करो। इन दोनों को करने से आपको काफी सारे हाइपर पैरामीटर्स ऑलरेडी क्लियर हो जाएंगे। और मैं क्या करने वाला हूँ, मैं एक और वीडियो बनाऊंगा नेक्स्ट वीडियो, वहां पे मैं एक रियल वर्ल्ड डेटा सेट के ऊपर Random Forest क्लासिफायर को ट्रेन करके हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करके आपको दिखाऊंगा। सो आप जो भी इस वीडियो में पढ़ रहे हो वो थोड़ा सा और ज्यादा क्लियर हो जाएगा आपके दिमाग में, ठीक है। तो आई होप ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया और आपको हेल्प किया। So that's it, thanks for watching, bye.